भाई मिसाइल है इनके पास। Hello guys welcome back and आज हम लोग वापस आ चुके हैं डार्क क्वीन टावर के मतलब फैटल डार्क क्वीन टावर के battle 200 पे। और ये शायद राउंड थ्री है या राउंड टू मैं टाइटल में डाल दूँगा, दिक्कत की बात नहीं है। तो एक बार यार हम लोग जल्दी से इक्विपमेंट्स को देख लेते हैं एंड उसके बाद हम लोग बैटल को स्टार्ट करेंगे। ठीक है गाइस तो लेट्स do this. ठीक है, स्नेयर हो जा। हुआ नहीं, पता नहीं क्यों। और स्पेशल अटैक कर भी दिया बहुत जल्दी। सेठ यार, चांसेस बहुत कम है, बहुत कम है। लास्ट टाइम भी ऐसा ही हुआ था। नहीं नहीं नहीं, बच गया। अच्छा वो ये ब्लाइंड हो गया था, नहीं तो मेरे को बहुत ज़्यादा डैमेज होता। ठीक है, तबाही तो मचा रहे हैं हम पूरा। ओके, एक और स्पेशल अटैक। ठीक है, अब इसको स्नेयर करते हैं वापस से। कम ऑन मैन, हट जा हट जा, जल्दी हट। नहीं हटा। सेठ यार, आ रहा है जा रहा है, आ रहा है जा रहा है। अच्छा सॉक अप्लाई हो चुका है मेरे ऊपर। अब एक्टिवेट हुआ नहीं। डेड हो जाना प्लीज। हो गया, चलो one down. Set power drain हो गया मेरा। भाई मिसाइल है इनके पास। ओह कम ऑन यार, हम क्लिक कर दिया था। अबे यार कैसे होगा, हद है। हम जितना बार स्पेशल अटैक पे क्लिक कर रहे हैं उतनी बार मेरे ऊपर मिसाइल मिसाइल आ जा रहा है। सेट ब्लॉक कर लिया, कोई बात नहीं। क्या ब्लाइंड है क्या? ओह नो, मरे, बच गया। पता नहीं गाइस, मेरा मूवमेंट बहुत ही ज़्यादा स्लो हो गया ये बैटल के अंदर। पक्का इन BOSSES का ही कुछ काम है। भाई इतना सारा मिसाइल है इसके पास। ये डेड हो जाएगा, प्लीज निकल जा। आ, मारे गए। ठीक है, बच गया। बहुत जल्दी डेड हो गया नहीं। और हेल्थ बहुत ज़्यादा। सिट, हम गलती की है, हमको स्मोक को नहीं लाना चाहिए था। हमको लगा नहीं था कितना ज़्यादा हेल्थ रिकवर कर लेगा। और पता नहीं क्यों इस राउंड के अंदर बहुत ही ज़्यादा इसका एक्टिवेट हो रहा है। ये जो क्या बोलते हैं मिसाइल, काफ़ी ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है। ठीक है, ये डेड हो जाएगा इससे। अरे यार हम क्लिक कर दिया था, सेट। ठीक है, तो ब्रूटैलिटी किस कैरेक्टर के ऊपर करनी चाहिए हमें, मतलब किस कैरेक्टर के थ्रू करनी चाहिए, ये देख लेता है।
ओके तो मुझे चाहिए एक ऐसा कैरेक्टर। सेट, हम कहाँ चल गए? जहाँ तक मुझे लगता है मैंने ऑलमोस्ट हर कैरेक्टर के साथ ब्रूटैलिटी कर लिया। हम्म, क्वांची का मेरे पास एक ब्रूटैलिटी इक्विपमेंट है जो मुझे क्रिप्ट मोड से मिला था। किसके थ्रू करना चाहिए? सैंगसुंग के थ्रू करता है। काफ़ी टाइम से किया नहीं, ठीक है। पहले इसमें लगा देता है टावर इक्विपमेंट, ये ले लेता है। और क्या ले लेना चाहिए, इसको भी ले लेता है। अरे नहीं, इसको नहीं ले सकते ना, दो को तो ब्रूटैलिटी इक्विपमेंट है। ठीक है, देखते हैं। एक सेकेंड, ये क्या हुआ? सेट, डार्क क्वीन नहीं, कैरेक्टर सैंगसुंग नीचे की तरफ होगा। ये पहला इक्विपमेंट, ये दूसरा इक्विपमेंट। हमको एक ये चाहिए, क्या बोलता है, अनब्लॉक करने के लिए ना, इसको ले लेता है। ठीक है गाइज, तो सबसे पहले तो क्या बोलता है, लुकैंग से हमको आना नहीं चाहिए था, बट ठीक है कोई बात नहीं। सबसे पहले तो ये पांच बार हमको वो करेगी, क्या बोलता है, स्टन। शुरू में ही कर ले तो अच्छा है। हाँ, और चार बार प्लीज यूज कर सेट। हमको सील्ड के साथ ही इसका मतलब ख़त्म करना पड़ेगा स्टन, क्योंकि जब तक ये स्टन करेगी तब तक हम ये तो कर नहीं पाएंगे। और हमको क्या बोलते हैं, रेडन के थ्रू ही करना होगा, क्योंकि लुकैंग के पास ज़्यादा हेल्थ इक्विपमेंट है नहीं। ओके एक सेकेंड यार, पहले पहले इसको हटाओ, ये ब्लाइंड बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहा है। और हाँ, थोड़ा इसको डैमेज भी देना होगा ना, हम भूल गए थे इसका हेल्थ फुल है। कम ऑन यार, मैंने तो कुछ किया भी नहीं था। प्लीज़ डेड मत होना।
ठीक है, थर्टी सेवन परसेंट पे आ चुका है। टैग इन करने से ही ब्लाइंड हो जाता है। चलो ठीक है, और आई थिंक दो बार ना, अब एक बार और है शायद। चल चल यूज कर यूज कर। आई थिंक नहीं है गाइस, हो गया है कंप्लीट। ये एक बार और होगा, हम रेडन से एक बार ट्राई करके देख लेते हैं। सिट, ओके अब देखते हैं। हाँ हो गया, आई थिंक यही लास्ट था, इसके बाद और नहीं है शायद। नहीं है गाइस, चलो ट्राई करते हैं। ओके बहुत गलती बहुत गलती बहुत गलती हो गया। हमको वो सील्ड इसके ऊपर लाना चाहिए था और एक और रेसिस्टेंस इक्विपमेंट देना चाहिए था। बहुत बड़ी गलती हो गई गाइस, सॉरी। कोई बात नहीं, नॉर्मल टावर के अंदर कर लेंगे ब्रूटैलिटी, बट अभी तो हो नहीं पाएगा। क्या? ओह माय गॉड, सीरियसली? इनके पास रेजोरेक्शन है, मतलब ये ट्राई वेस्ट या शायद नहीं। वेस्ट वेस्ट वेस्ट, हमको नहीं लगता एस पी वन के अंदर हम इतना ज़्यादा डैमेज कर पाएंगे। वो हो गया, वैसा लगा नहीं था हो पाएगा, बट ठीक है। 274 चाहिए था, मेरा 282 हुआ डैमेज। कम ऑन यार, सेम इक्विपमेंट ये लोग हर बार क्यों देता है, कोई नया इक्विपमेंट क्यों नहीं मिलता? चलो ये अच्छा कार्ड मिला, इसी के साथ मिलीना हो गई फ्यूजन 7 पे। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ एंड फिर आपसे मिलता हूँ किसी नई वीडियो के साथ।